और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि और शनिवार का दिन है। षष्ठी तिथि आज दोपहर तीन बजे तक रहेगी। आज सुबह आठ बजकर ग्यारह मिनट तक शुक्ल योग रहेगा, उसके बाद ब्रह्म योग लग जाएगा। शुक्ल योग के बारे में हम कल आपको बता चुके हैं, लेकिन एक बार फिर आपको बता देते हैं। शुक्ल पक्ष का नाम तो आप जानते ही हैं। जब तक आसमान में बढ़ता हुआ चंद्र दिखाई देता है तब तक शुक्ल पक्ष होता है। अतः इस योग को मधुर चांदनी की तरह माना गया है। अर्थात जैसे चांदनी की किरणें मधुर होती हैं और जीवन में बड़ी स्पष्टता के साथ शीतलता बरसाती हैं, वैसे ही यह योग भी हर कार्य में सफलता जरूर दिलाता है। इस योग में गुरु या प्रभु की कृपा अवश्य बरसती है तथा मंत्र भी सिद्ध होते हैं। अब बात करते हैं ब्रह्म योग की। अगर आपको कोई शांतिपूर्ण कार्य करना है तो ब्रह्म योग में करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है। साथ ही अगर आपका किसी से झगड़ा हुआ हो तो उसे सुलझाने के लिए भी ब्रह्म योग बहुत ही अच्छा है। साथ ही आज रात ग्यारह बजकर छियालीस मिनट तक श्रवण नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों में से श्रवण बाईसवां नक्षत्र है। श्रवण का अर्थ होता है सुनना। इसका प्रतीक चिन्ह कान है और इसका संबंध मदार के पेड़ से बताया गया है। साथ ही इसके चारों चरण मकर राशि में आते हैं, अतः श्रवण नक्षत्र की राशि मकर है। श्रवण नक्षत्र के दौरान राज्याभिषेक, गृह निर्माण, प्रकाशन, ध्वजारोहण और नामकरण आदि किया जाता है। इससे अच्छे फलों की प्राप्ति होती है। साथ ही इस नक्षत्र को हर प्रकार की विद्या सीखने और उसे सुरक्षित रखने के साथ भी जोड़कर देखा जाता है। अतः आज के दिन श्रवण नक्षत्र में विद्या से जुड़ा कोई भी काम करने से वो सफल जरूर होगा। श्रवण नक्षत्र के स्वामी चंद्रमा है, जबकि वेदांग ज्योतिष के अनुसार श्रवण नक्षत्र की अधिष्ठात्री देवी मां सरस्वती को माना जाता है। श्रवण नक्षत्र के जातक इस जन्म इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक बड़े ही बुद्धिमान और सामाजिक व्यवहार में कुशल होते हैं। इनमें लोगों को प्रभावित करने की क्षमता होती है, जिसके कारण इनके बहुत से मित्र भी होते हैं। इनकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहती है, इनके अंदर सेवा भाव होता है और ये अपने कर्तव्यों को जिम्मेदारी से निभाते हैं। भगवान के प्रति भी इनकी आस्था होती है और इन पर आसानी से विश्वास किया जा सकता है। साथ ही ये लोग स्पष्टवादी, स्वाभिमान से भरे हुए और सहनशील होते हैं। ये नौकरी और व्यवसाय दोनों ही क्षेत्र में सफलता पाने के काबिल होते हैं। ये चिकित्सा, तकनीकी शिक्षा और कला आदि क्षेत्रों में विशेष रुचि रखते हैं। तो ये थी शुक्ल योग, ब्रह्म योग और श्रवण नक्षत्र की चर्चा। अब बात करेंगे आज किए जाने वाले उपायों की। अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल कुछ कम हो गया है और आप अपना काम ठीक ढंग से नहीं कर पा रहे हैं तो आज सफ़ेद मोतियों की माला गले में धारण करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके अंदर जल्द ही कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट होगा और आप अपना काम ठीक ढंग से करने में समर्थ होंगे।
अगर आप अपनी ज़िंदगी में तरक्की की तेज़ रफ्तार को बढ़ाना चाहते हैं तो आज सफ़ेद रंग के फूल वाले पौधे की जड़ में पानी डालें, साथ ही मंदिर में कपूर की डिब्बी दान करें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी ज़िंदगी में तरक्की तेज़ रफ्तार से आगे बढ़ेगी। अगर आप अपने जीवन साथी को कामयाबी हासिल करते देखना चाहते हैं तो आज घर में कोई चांदी की वस्तु खरीद कर लाएँ और उसे मंदिर में स्थापित करके उसकी पूजा करें। पूजा के बाद उस चांदी की वस्तु को आज पूरा दिन मंदिर में ही रखा रहने दें। अगले दिन स्नान आदि के बाद उस चांदी की वस्तु को मंदिर से उठाकर आप अपने पास रख सकते हैं या उसे उपयोग में ला सकते हैं। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन साथी को हर क्षेत्र में कामयाबी हासिल होगी। अगर आप समाज में अपनी एक अलग पहचान कायम करना चाहते हैं या दूसरे के बीच अपना रुतबा बढ़ाना चाहते हैं तो आज एक मुट्ठी चावल और थोड़ी सी मिश्री एक कपड़े में बांधकर मंदिर में दान कर दें। आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपकी एक अलग पहचान बनेगी और दूसरे लोगों के बीच आपका रुतबा बढ़ेगा। अगर आप अपने कर्तव्यों को ज़िम्मेदारी पूर्वक निभाना चाहते हैं तो आज अपनी माता के पैर छूकर आशीर्वाद लीजिए। आज के दिन ऐसा करने से आप अपने कर्तव्यों को ज़िम्मेदारी पूर्वक निभाने में सफल होंगे। अगर आप अपनी आर्थिक स्थिति को और बेहतर बनाना चाहते हैं तो आज चंद्रदेव के मंत्र का 108 बार जप करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम शांग शीं शौं सह चंद्रमसे नमः। आज के दिन ऐसा करने से आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी। अगर आप अपनी बातों से लोगों को प्रभावित करना चाहते हैं तो आज रात को अपने सिरहाने के पास एक बर्तन में जल भर कर रखें, फिर सुबह उठने के बाद उस जल को किसी पेड़ पौधे की जड़ में डाल दें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी बातों से लोग प्रभावित होंगे। अगर आप संगीत के क्षेत्र में उन्नति करना चाहते हैं तो आज एक मिट्टी के दिए में दो कपूर जलाकर माँ सरस्वती के आगे रखिए, साथ ही देवी माँ को ताजे पुष्प चढ़ाइए। आज के दिन ऐसा करने से संगीत के क्षेत्र में आपकी उन्नति होगी। अगर आप अपने ऑफिस में काम करने में, अगर आपको अपने ऑफिस में काम करने में कुछ परेशानी आ रही है तो आज के दिन सफ़ेद दक्षिणावर्त शंख की पूजा करके उसे मंदिर में रखें। आज के दिन ऐसा करने से आपको अपने ऑफिस में आ रही परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। अगर आप अपने जीवन में छोटी-छोटी पारिवारिक चीज़ों को लेकर जल्दी ही परेशान हो जाते हैं तो आज मदार के पेड़ को प्रणाम करें। आज के दिन ऐसा करने से आपको परिवार से जुड़ी छोटी-मोटी परेशानियों से जल्द ही छुटकारा मिलेगा। अगर आप अपने जीवन में शांति और आनंद बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन मीठे चावल बनाकर मंदिर में दान करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन में शांति और आनंद बना रहेगा। अगर आप अपनी संतान की तरक्की देखना चाहते हैं तो आज दूध और चावल की खीर बनाकर किसी ब्राह्मण को दान करें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी संतान की तरक्की सुनिश्चित होगी।
तो ये थी शुक्ल योग, ब्रह्म योग और श्रवण नक्षत्र की चर्चा। उम्मीद है कि आप इन उपायों को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।